साथियों जब हम मंगल की कामना करते हैं मंगल का मतलब शुव की कामना करते हैं तो हमारे सामने आ जाते हैं हमारे धार्मिक प्रतिक, धार्मिक चिन और धार्मिक क्रयाएं भी सामने आती हैं और बहुत बार आपने सुना होगा एक मंत्र का उच्चारण किया जाता है इसी तरह से और भी मंत्रों का जाप किया जाता है और जितने भी हमारे पूजा पाट होते हैं सनाता धरम में खास तरीके से उसमें स्वास्तिक का बहुत बड़ा महत्व है अब स्वास्तिक आपने सुनतो लिया, पढ़ भी लिया, देख भी लिया कि इसका शास्त्रोक्त, यानि विदी विधान के साब से इसे कैसे बनाना चाहिए इस वीडियो में आपको बताएंगे कि आपने किस तरह से स्वास्तिक का निर्माण करना, कैसे बनाना है और किस तरह से इसको मेंटिन करना है और क्या है इसका विदी विधान जानना चाहेंगे तो ये वीडियो आप ही के लिए बना है आखीर तक देखना एक बिल्कुल नया ग्यान आपको मिलने वाला है आज और इसका मतलब आज का दिन आपका बहुत शुब होने वाला है नमस्कार साथियों मैं हूँ डॉक्टर अनत भार्दवाज और आज लाया हूँ आपके लिए एक बहुत जवर्दस टॉपिक जिसमें बताऊंगा आपको कि स्वास्तिक कैसे बनाए जाता है स्वास्तिक है जिसको साथिया भी बोल दिया करते हैं ये सिंबल साथियों वैसे तो बहुत सारी कास्ट एंड क्रीट में पूरे वर्ड में किसे न किसी रूप में इस्तमाल होता चलाया है क्योंकि चक्र का प्रतीक होता है ये अब हमारा जो इंडिया में भारत में खास तरीकी से और भारत के बाहर भी जो सनातन धर्म में यूज होता है उसको जो है स्वास्तिक जब बनाते हैं तो उसमें कुछ बातों का ध्यान रखना जरूरी है इसलिए हमने लिखा है स्वास्तिक यानि सातिया को बनाने की बिलकुल सही विधी ये जान लेना आपके बहुत काम आएगा देखिए सबसे पहले तो जब भी आपको स्वास्तिक या सातिया बनाना है तो ध्यान करें कि आपके अपने जो वस्त्र हैं नहाद हो के स्वच वस्त्र पहने इसको हलके मिना लें हाँ जब हम पढ़ाते हैं सिखाते हैं कहीं भी कोई हमारे प्रोगाम चलते रहते हैं कुछ बताते रहते हैं किसी चीज़ के बारे में वैसे तो रोजमरा की जिन्दगी में हम लोग आम तुर्पे बाते करते हैं जब साती आपे बनाना है, स्वास्ती बनाना सीधा सीधा बिल्कुल स्वास्त रहना है बिल्कुल साफ कपरे पहने, नहाद हो करके आप बनाएं तो ज्यादा सरहेगा इसके साथ आपकी भावना जुड़ी है भावना के साथ वावना के साथ वावना जुड़े है वावना के साथ जुड़ा हुआ है कल्यान इसलिए इसको आप हलके में ना लें और इसको बहुत गंबीरता से बनाएं नमबर दो हाथों को फिर से दो लें जैसे आप नहाद होते हैं उसके बाद ने बनाने से पहले एक बार फिर से हैंड वाश कर लें उसके बाद बनाने के लिए आम तर पर जो यूज़ करते हैं रोली का यूज़ करते हैं कुमकुम करते हैं चावा का यूज़ करते हैं इस पर लगाने के लिए हल्दी से ही बनाए जाते हैं, ये एक मुखे तौर से यूज कीए करने वाली ऐसी चीज़े हैं, जिससे हम बनाते हैं paint जिसको कहते हैं, जिसके अंदर kerosinal होता है, जिसके अंदर chemicals होते हैं उनसे स्वास्तिक को बनाना नहीं चाहिए, अब इसके बाद तरीके से अलग-अलग समय पर अलग-अलग कारण से जब इसको बनाए जाता है तो बहुत बार मध्यमा उंगली जो है उसको भी यूज कर ले जाता है लेकिन एक साधरन आम तोर पर जो हम लोग हमारे हाथ की फिंगर होती है मध्यमा के और चोटी फिंगर है वारी दों की बीच में इसको यूस करना ज्याधा अच्छा रहता सबस्गेशा त्रीका यह बनाने का बनाते समय और वी टोगत आपने क्रीव करते हैं अब आपको बना राओर है क्या चम्लान कर देता है । आफकी जंदगी भर काम आता है कभी भूलते नहीं और मैं बहुता हूं बहुत पर जाता है इसे सिखाये कभी भूलता नहींगा अब देखिए मैं आपको बचाता हूं एक बहुत सिंपल त रिका कभी नहीं को डुलें गाप हमने बनाने हैज 25 जो पहला वाइं गें पहला 5 लिखें के लिए यह अ यहमारा पांच हो गया लेकिन ऊपर का डंडा हमने कर αрипाइया ठीक युद्ल में नहीं बनाया जब दूसरा पांच लिखा हमने तो इस हमने ऊपर का डंडा तो बना दिया लेकिए नहीं से का डंडा नहीं बनाया देखिए यह भी फाइव है इसमें याद यह जो पांच लिखने का फार्वुला यह आपको कहीं नेट पर मिलेगा नहीं किसी ने बताई भी नहीं है पर आप ना भूलें जैसे मैंने याद किया यह यह आपको तरीका बता रहा हूं कि मुझे याद रहा है जीवन भर हम पीडी दर पीडी से लाइन में आपको मैंने बताए था कि मैं शाहिए वास्तु में आपको हार्ड़ी को मिलेगा ऐसा और आज वास्तु करते करते मुझे वास्तु में 48-49 साल हो गये हैं जीवन निकल या पूरा अब देखिसमें हमें डॉट लगाना है वन टू थ्री फोर फाइव ठीक सीरस हमने कैसे लगाया हमने इस तरह से बनाया डॉट लगाया इसके बाद अभी भी जो स्वास्तिक है पूजा पाट के लिए धर्म करम के लिए किसी भी अच्छे काम के लिए या किसी भी अनुष्ठान के लिए भी संपूर्ण नहीं है पूरी तना से इसके साथ साथ आपको रिद्धी सिद्धी भी आपको बनानी चाहिए यह इस तना से लाइन इसके साथ खैशते हैं तब यह रिद्धी और सिद्धी बन जाती है अब यह संपूर्ण अपने आप में पूरी त से बनाएंगे आप तो आपका कोई साथ कोई कोई कल्यान नहीं होगा कोई बुरा होने वाला है उपर वाला सब को देखता है अगर आप शुर्द्धा से कुछ भी कर रहे हैं तो वो सब कुछ ठीक होता है इसमें बहुत जादा इसके अंदर जाए डटिरता नहीं पैदा करने के लिए आगे चलते हैं इसके बाद में हम इसके नीचे आप लिख सकते हैं राम से शुबरा भी लिख सकते हैं इसके साथ में शुब हो गया लाव हो गया यह लिख सकते हैं आप जैसे आपको लगता है आप कुछ भी अपने वो करें इसके बाद एक बाद ध्यान करेंगे अब ये अनुष्ठान हो गया पूजा बार हो गया वोगई हड़ान बीखने में पहले कहाँ करना आपद पेसे अइसा पर ऑड़ भी अंकीत किया जाता है ये बनाने के लिए और पहले कि एपसे पहले ये दुरु निया खांट किसाיע से सब्सक्राइब तो इसका निष्टारण हो जाता है सातिया मुझे रगता है जिनदकी भर याद रखोगे अपने बच्चों के समझा जाना कि डबल फाइब का फार्मुला इस स्वास्ति को बनाने के लिए प्रियोग करना चाहिए, कभी नहीं भूलेंगे जीवन में आप, ऐसी होते मेरे वीडियो, अच्छा लगा ना, कैसा लगा मेरे वीडियो, अच्छा लगा, और मुझे ऐसा लगता है कि बहुत बार जब आपको क चैनल को किया हुआ है, सब्सक्राइब सालों पहले, इयर्स पहले आपने किया था, अगर नहीं किया तो अफिर कर ले ना, और हाँ एक बात है, कभी-कभी आप सोचते हैं कि सब्सक्राइब करने में कोई खर्चा बढ़ता है, नहीं खर्चा बढ़ता है, नहीं खर्चा वीडियो आता है सबसे पहले आपको सूचना मिल जाती है कि यह वीडियो आगे आपके पास एकदम से पॉप अप कर जाता है और आप वो वीडियो जो मैंने डारा है नया वो देख लेते हैं सातियों ज्यान में सबसे आगे जो चलता है जंडा लेकर वही जिजाय करता है सबा की अगली पंक्ती में बैठना सीखो पीशे की भीड में खड़ा होना मस सीखो अगला वीडियो फिर आपके सामने आएगा एक नया टॉपी लेकर तब तक के लिए आप मुझे बिदा नमस्कार धन्यवाद